आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन hidden cost की जो कि आपको मालूम होनी चाहिए अगर आप अपना एक food business start कर रहे हो food business कुछ भी हो सकता है, restaurant हो सकता है, qsr हो सकता है, food truck हो सकता है, cloud kitchen हो सकता है, bakery pastry कुछ भी हो सकता है यहाँ पर जब हम अपना restaurant चालू करते हैं या सोचते हैं तो हम एक budget लेके चलते हैं कि मेरे पास 10 लाख रुपे हैं, 12 लाख रुपे हैं और मुझे अपना सारा का सारा restaurant इसमें ही निप्टा देना है और जो मैं backup के लिए पैसा रखूँगा वो अलग है या आप सोचते हो कि इसमें से ही मेरा पैसा बच जाएगा जो कि मैं backup के रूप में या फिर जो मेरी परमंत मेरे expenses होंगे वो मैं इसमें से ही पूरा करूँगा बट यहां पे hidden cost होती है जो कि अधिकतर हम लोगों को मालूम नहीं होती है और जो भी पैसा आपने सोचा होता है या फिर जो backup के लिए रखा होता है वो भी घर्च हो जाता है और even अगर आपने backup के लिए नहीं रखा होता तो आपको यहां वहां से चीजे पैसों का जुगा चालू होने के बाद का तो हम लोग आज नहीं लेंगे यहां पे हम लोग सिर्फ दो प्रकार की hidden cost के बारे में बात करने वाले हैं जो कि है मेरी pre-launch launch होने से पहले और दूसरी है मेरी act launch की launch के time तो यहां पे इन दो cost के बारे में मैं आपको बताऊंगा ताकि आप भी अपन हमारी area की surrounding है और हम लोग क्या करना चाहते हैं हमारे पास जो काम करने वाले बंदे हैं हमारा civil वाला बंदा हमारा जो electrician है painter है वो किस प्रकार का है और किस प्रकार से काम करता है मैं वीडियो को आगे बढ़ाऊं यहां पे हमारी कुछ products भी है अगर आप भी अपना restaurant cloud kitchen यह क kitchen की सारी cost सीख सकते हैं खुद ही honors के लिए specially है हमारे cloud kitchen के lottery course है हमारे person coaching program है जिसको कि हम लोग mentorship program बोलते हैं या फिर आप चाहे तो हमारी physical consultancy भी ले सकते हैं जिसमें हमारी team के द्वारा आपके यहां पे आके सारा का सारा setup किया जा सकता है यहां पे नीचे number मिल जाएंगे व कि भईया मेरे को तो 12 लाग रुपे खर्च करने हैं अब अचानक से आप देखोगे यहां पे आपने जो खर्चा रखा था ठीक है जब आपने आप गए बही मेरे को यह space लेना है या यह मैने जगे देख ली है तो आपका जो honor होगा ठीक है जिससे भी आप अपना वहां प पूरा का पूरा ले लेते हैं तो आप बोलेगे कि 3-4-5 लाख रुपे तो आपको इसमें ही देने पड़ जा रहे है जो कि आपने पहले सोचा भी नहीं था अगर आप दे भी देते हैं तो आपका जो पैसा है वो सारा का सारा इसमें चला गया अब आप रैस्टोन कहां से जया दोगे हैं तो यह जो एड़न कॉस्ट होती है उसका आपको सबसे पहले ध्यान रखना है दूसरा यहां पे आजाता है हमारी चिमनी का जिसको की हम लोग डॉक्तिंग बोलते हैं और हमारी फ्रेश एर का जैके आप लोग नहीं देखा हो किचेन के अदर बहुत जादा आप भी वहाँ बैठते हो तो आप देखो कि आपको भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही है वहीं अगर आप इन चीजों को लगाते हो तो लगभग आपका दो लाक रुपए इसमें बले जाएगे डिपेंड करता है कि चिमनी कितनी बड़ी है उसका जो पाइप है आपको फर्स फ्लोर पे निकालना या सिक्स फ्लोर पे लेके जाना है और इसके लिए आप अपने ओनर से और आजू बाजी वालों से जरूर पहले पूछ लीजे कि हम इस भी एरिया में आप खोल रहे हो जहां भी आप खोल रहे हो जिस भी सीटिम आप खोल रहे हो तो इस प्रगार के जो चिमनी वाले होगे फ्रेश एर वाले होगे एक बार आप उनको भी पहले बुला लीजिए और उनसे भी कॉस्ट जरूर कर लीजिए तो कि ये कॉस्ट बहुत सकते, फ्लक्शुट करती है, पचास जार भी हो सकती है, लाग भी हो सकती है, अगर आपको पता होगा, तो आपके लिए easy रहेगा अपने budget के हनुसार काम कर दे में, इसके बाद तीसरा यहां पर आ जाता है, वो आ जाती है, हमारे interior का, इंटिरियर हम लोग सोचते कि मै दो लाग में खतम कर दूँगा, चार लाग में खतम कर दूँगा, ठीक है, और जब आप चीजे चालू करते हो, तब आपका interior designer आके आपको चार design दिखा देगा, एक ये design, एक ये design है, ठीक है, और आपको choose करने के लिए बोलेगा, फिर आप choose करोगे कोई सा वाला महंगा व हो जाएगे, तो इस चीज का भी आपको पहले से ही ध्यान रखना है, इसके बाद यहाँ पर जो point आता है, वो आता है हमारी packaging का, अब हम लोग एक amount fix कर लेते हैं, कि में 50,000 उपे की packaging करवाऊंगा, ठीक है, और जब आप packaging material वाले के पास जाते हो, printing करवाने जाते हो, तो यह होना चाहिए, वो होना चाहिए, even tissue के भी उपर मेरे जो मेरे restaurant का sign होना चाहिए, मेरे boxes के उपर मेरे sign होना चाहिए, ठीक है, और आप उनसे पूस्ते हो कि प्राइजिंग क्या है, अब आप देखोगे, कि आपको वो बोलेगा कि आपको इतनी तो minimum quantity लेनी पड़ेगी, आपके 57 item है, तो 57 type के आपको packaging चीए होगी, अगर एक packaging वो बोलता है कि minimum आपको 10,000 लेनी है या 5000 लेनी है, और एक box की खीमत अगर 5 रुपे भी में लगा लो, 5 रुपे में कम गोड़ा हो, तो सीधा 10,000 के इंटू 5, सीधा 50,000 होगी, तो सिर्फ एक जो आपका packaging material हो सीधा आ पड़ा है, जहां आपने पूरा ही 50,000 लेनी होगी, वहाँ पे सिर्फ एक आपका सिर्फ पचा अजर का पढ़ रहा है, तो इस चीज को भी आपको ध्यान में रखना है, तो packaging अगर आप अच्छी चाहते हैं, तो अच्छे पैसे रखें, एक दो लाक रुपे तो मैं बोलू में रखनी है, यहां पे जिस परकार से मैंने चिमनी का बताया, यहां मैंने इंटीर का बताया, तो आप देखेंगे, यहां पे आपका जो इलेक्रिक काम हो रहा है, सिविल काम हो रहा है, पेंटिंग का काम हो रहा है, तो इन से आपको कॉरिनेट करते रहना है, क्योंकि यह लोग होते हैं जो कि आपके काम को डिले करते हैं मैं बुरा नहीं बोल रहा हूँ पर एक्षुल में वो डिले करते हैं तो यहां पर आपको एक टाइम लिट बान देनी है उनके पीछे पड़के काम करवाना है अगर आप पीछे पड़के काम करवाएंगे तो काम होगा नहीं डटीछ में जो कि आपको लगवाने होते हैं अगर आप किसी एपने निफसी क कर दिय कर दिक देक אז ब slips करने पड़ें और यह बहुत ज्वक्शा सृथ करते हैं यह नहीं कि आप इसके लिए सर्फ यह शित्राःब पर और फीडिये इसके लिए भी आपको एक अच्छा कासा मैं बोलने लगबख 50-60,000 का एमांट रखना पड़ता है और आपको इसको भी consider करना चाहिए इसको भूलना नहीं चाहिए इसके बाद यहां पर एक point और आ जाता है जो आता है हमारी marketing का marketing के अंदर हमारी कई सारी सीजे हो जाती है जैसे कि मैं digital भी बोलों बर digital जाने से पहले हम लोगों को photo shoot करवाना होता है और photo shoot भी आप करवाने जाएंगे तो 30-40-50,000 का वो भी हो जाता है इवन आप bloggers को बलाते हो आप उनको भी कुछ पैसा देते हो यह खाना देते हो ठीक है आपके चलेते तो वही घूम फिर के आपकी cost 12-14 या फिर 15 लाग तक चली जाएगी तो आज की वीडियो में यही था कि किस प्रकार से hidden cost होती है और आपको किन-किन चीजों का ध्यान रखना है कुछ भी questions और comments तो नीचे लिखेगा या फिर अगर जो हमारी services है आप लेना चाहते हैं तो नीचे WhatsApp का नंबर है वहाँ पर भी आप contact कर सकते हैं फिर में लेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए जाहित